हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे चिन्ह बताऊंगा जो अगर किसी की हथेली पर हो तो ऐसे व्यक्ति को छप्पड़ फाड़ के धन मिलता है। तो इन चिन्हों को बताने से पहले मैं आपके साथ अपने एक मैसेज शेयर करना चाहता हूं। आप अपनी स्क्रीन पर जो नंबर देख रहे हैं यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ का एनालिसिस करवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं रिगार्डिंग palmistry या Astrology, तो आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, WhatsApp मैसेज कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली फोन कॉल कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, palmistry में कुछ ऐसे चिन्ह होते हैं जो अगर किसी की हथेली पर हों तो यह उस व्यक्ति के भाग्य को बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं। तो सबसे पहले तो भाग्य रेखा ही होती है, जो आप जिसको जानते ही हैं कि भाग्य रेखा अगर किसी के हाथ में इस तरह से एक निर्दोष लंबी भाग्य रेखा हो तो ऐसे व्यक्ति को लाइफ में कम मेहनत से बहुत लाभ मिलता है, यानी थोड़ी मेहनत ऐसा व्यक्ति करता है और बहुत पैसा ऐसे व्यक्ति को मिलता है। यह तो एक कॉमन चिन्ह है। इसके अलावा कुछ ऐसे अनकॉमन चिन्ह होते हैं जो अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो वो व्यक्ति को बहुत भाग्यशाली बना देते हैं। सबसे पहले आप अपने सूर्य माउंट को देखें। यह जो एरिया है अनामिका उंगली के नीचे का, यह सूर्य माउंट कहलाता है। अगर इस माउंट के ऊपर दो रेखाएं हों, कुछ इस तरह से, एक छोटी और एक लाइन बड़ी, और यह इस तरह से मिलकर कुछ एक फिश जैसा चिन्ह बना दें। जैसे यह जो चिन्ह आपको नजर आ रहा होगा, यह चिन्ह जो है बिल्कुल फिश का नहीं लगता, लेकिन इसका अगर आप मुख देखोगे तो इस तरफ को, यानी कि इसका जो चेहरा रहेगा फिश का वो बुद्ध माउंट की तरफ रहेगा। इस तरह का चिन्ह बन रहा हो या एक और ऐसा ही चिन्ह बनता है। अगर ये दो रेखाएं ऐसे चल रही हैं सूर्य माउंट के ऊपर और कुछ दो रेखाएं इसको इस तरह से काट रही हैं, एक हैश जैसा चिन्ह बन रहा हो, इस तरह का चिन्ह जिस व्यक्ति के भी हाथ पे बनता है ऐसा व्यक्ति लाइफ में फ्यूचर बहुत ज्यादा फेमस होता है, स्पिरिचुअल होता है और ऐसा चिन्ह बनने से व्यक्ति के पास खूब पैसा 40 वर्ष की एज के बाद आता है। ऐसा एक और चिन्ह है जो यहां पर गुरु माउंट पर, गुरु माउंट का जो एरिया रहता है, यह जो एरिया है, इस माउंट के ऊपर किसी व्यक्ति के इस तरह से 2 से 3 रेखाएं हैं। यह रेखाएं व्यक्ति को स्पिरिचुअल माइंडेड तो बनाती ही हैं, साथ ही साथ यह भी दर्शाती हैं कि ऐसे व्यक्ति के पास बहुत सारे इनकम ऑफ सोर्सेस होंगे और ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में बहुत रिच हो जाएगा। ऐसा ही एक और लकी चिन्ह है जिसको हम कनोपी या अम्ब्रेला का चिन्ह कहते हैं। कुछ इस तरह की शेप रहती है इस चिन्ह की, ऊपर से थोड़ी सी गोलाई होगी और यह चिन्ह हाथ में कहीं पर भी बन सकता है और नीचे से भी थोड़ी सी इस तरह से गोलाई होगी और आगे से थोड़ा सा नुकीला हो सकता है और नीचे एक इस तरह से डंडी हो सकती है इसके। इस तरह का चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के हाथ में बनता है तो ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में बहुत रिच हो जाता है और ऐसा व्यक्ति बहुत दान पुण्य करने वाली पर्सनैलिटी रहता है। इसी तरह से कुछ और चिन्ह है जो व्यक्ति के हाथ में अगर हो तो ऐसा व्यक्ति सौभाग्यशाली होता है। जैसे आप देख सकते हैं यह हमारी लाइन ऑफ लाइफ है।
लाइफ की लाइन कुछ इस तरह से चलती है। अगर इस लाइन के बिल्कुल अंत में चलकर कुछ इस तरह से एक क्रॉस का चिन्ह बन जाए और जो टच हो रहा हो लाइफ लाइन के साथ, तो ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज बहुत अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति को 60 की एज के बाद अचानक से धन मिलता है, पुरखों की संपत्ति मिल सकती है और ऐसा व्यक्ति बहुत अमीर हो जाता है और ऐसे व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति अपनी ओल्ड एज को खूब इंजॉय करता है। इसी तरह का एक और चिन्ह है जो यहाँ पर कुछ इस तरह से बनता है। आप देख सकते हैं यह एक रेखा और लाइफ लाइन पूरी तरह से आ रही है और एक रेखा इधर से निकलकर, तो यह चिन्ह भी केतु एरिया के ऊपर बनता है और यह चिन्ह भी यही दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में इनहेरिटेड वेल्थ पाएगा और ऐसे व्यक्ति को इंश्योरेंस का पैसा या कहीं ना कहीं से शेयर मार्केट से सडन वेल्थ गेन होंगे। तो यह एक धन देने वाला बहुत ही शुभ चिन्ह माना जाता है। एक चिन्ह होता है प्रॉपर्टी एक्विजिशन का, वो चिन्ह बनता है हार्ट लाइन के ऊपर। आपको दिखाना चाहूँगा, हमारी हार्ट लाइन कुछ इस तरह से चलती है। नॉर्मली ये ऊपर की तरफ मुड़ रही होती है और कुछ लोगों के हाथ में ये बिल्कुल सीधी होती है। अगर इस हार्ट लाइन के ऊपर किसी व्यक्ति के इस तरह से एक त्रिकोण हो और ऐसा ही एक त्रिकोण नीचे की तरफ भी हो और यह कंप्लीट ऐसा चिन्ह बन जाता है। अगर ऐसा चिन्ह किसी व्यक्ति के हाथ पे बनता है, इसको कहा जाता है प्रॉपर्टी एक्विजिशन का त्रिकोण या प्रॉपर्टी एक्विजिशन का चिन्ह। जो जिस व्यक्ति के हाथ में ऐसा चिन्ह होगा, ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में खूब प्रॉपर्टी बना लेगा और प्रॉपर्टी के जो दाम है वो भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएँगे और ऐसे व्यक्ति को प्रॉपर्टी से बहुत लाभ होता है और ऐसा व्यक्ति प्रॉपर्टी की वजह से करोड़पति बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गुरु माउंट पर ही बनने वाले एक बहुत ही भाग्यशाली चिन्ह के बारे में यहां आपको बताऊँगा। यह जो बृहस्पति माउंट है, अगर इसके ऊपर एक थोड़ा सा बड़े साइज का बहुत ही बारीक लाइनों से क्रॉस बना हुआ हो और इस क्रॉस के बीच में कुछ इस तरह से एक ऐसा स्क्वायर हो और स्क्वायर के बीच में क्रॉस का चिन्ह हो, क्रॉस के जो क्रॉस का चिन्ह थोड़ा बड़ा भी हो सकता है या साइज में छोटा भी हो सकता है, या कुछ इस तरह से यह जो क्रॉस का चिन्ह है या थोड़ा सा बाहर भी निकल सकता है इस गुरु माउंट के ऊपर। अगर इस तरह का कोई चिन्ह बनता है तो यह एक तरह से लॉटरी वाला चिन्ह हो जाता है। ऐसे व्यक्ति को सडन वेल्थ गेन होता है, चांस रहते हैं कि ऐसा व्यक्ति लॉटरी जीत सके। ऐसा व्यक्ति काफी माहिर होगा काउंसलिंग में, टीचिंग में, ऐसे व्यक्ति के भीतर लीडरशिप क्वालिटीज बहुत अच्छी होंगी, बहुत ही भाग्यशाली चिन्ह इसको माना जाता है। और गुरु के ऊपर ही अगर क्रॉस का अकेला, अगर ये स्क्वायर ना भी हो, अगर सिर्फ यहाँ पर आपको अकेला क्रॉस नजर आए तो यह भी अपने आप में बहुत भाग्यशाली चिन्ह होता है। इसकी वजह से व्यक्ति को डिग्निफाइड लाइफ मिलती है, ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छी फैमिली लाइफ को एंजॉय करता है और काफी रिच होता है। और अगर यहाँ पर क्रॉस की बजाय स्टार का चिन्ह बन जाए, यह जो चिन्ह होता है स्टार का होता है, क्रॉस को एक लाइन और क्रॉस कर जाए तो यह स्टार का चिन्ह बन जाता है। यह उस एक्स के चिन्ह से भी ज्यादा भाग्यशाली चिन्ह माना जाता है। इस तरह का चिन्ह होने से व्यक्ति खूब धन कमाता है, खूब मान सम्मान और प्रतिष्ठा ऐसे व्यक्ति की लाइफ में बन जाती है। दोस्तों, ऐसे बहुत सारे चिन्ह हैं, अगर मैं पूरे चिन्ह एक ही वीडियो में बताना चाहूं तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन अभी एक चिन्ह आपको और बताता हूं और ऐसी और वीडियोस मैं लाता रहूंगा। जो लास्ट चिन्ह है इस तरह का धन दिलवाने वाला, वो बनता है हमारी माइंड लाइन और लाइफ लाइन के बिल्कुल बीच में। यह हमारी लाइफ लाइन होती है और यहां से हमारी चलती है माइंड लाइन इस तरफ को, और इनके बीच में यहां पर जो दोनों जहां से लाइनें अलग होती हैं, अगर यहां पर क्रॉस का चिन्ह हो तो यह चिन्ह व्यक्ति को खूब धन दिलवाता है, लेकिन ऐसा व्यक्ति धन एक नंबर से नहीं कमाता, यानी कि गलत तरीके से लोगों को ठग कर या किसी ऐसे तरीके से जैसे जो एजेंट्स करते हैं, फॉरेन ट्रैवलर फॉरेन ट्रैवल करवाने वाले एजेंट्स होते हैं, बहुत से ऐसे तरीके होते हैं जो गलत वे होता है लोगों को लूटने का, इस तरह के तरीके से धन कमाते हैं। और यहाँ पर अगर यह स्टार बन जाए तो और भी ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है, ऐसा व्यक्ति बहुत चालाक होगा और धन कमाने के मामले में बहुत शातिर होता है। तो यहाँ पर अगर यह चिन्ह हो तो यह भी व्यक्ति को छप्पड़ फाड़कर धन दिलवा सकता है। तो ये मैंने कुछ चिन्ह बताए हैं। अगर आप, आपको यह वीडियो अच्छा लगा, इंफॉर्मेटिव लगा, तो मैं चाहूंगा कि आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और साथ ही साथ मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।